हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है छठी से बारहवीं कक्षा के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर के बाद आपसे कह दिया जाए इसका सब्सक्रिप्शन लो, कोई सा चार्ज पे करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको मिलने वाला है बेस्ट क्वालिटी कंटेंट, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। चलो भाई इसी के साथ करते हैं आज के लेक्चर को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं त्रिभुज चैप्टर के प्रश्नावली छः दशमलव चार पर पहुंच चुके हैं और इसमें हम इसके उदाहरण भी कंप्लीट करेंगे और इसके अवधारणाएं भी, भाई क्या इसके कॉन्सेप्ट हैं वो भी उसको भी देखेंगे। और इससे पहले हमने इसी के आधार पर हमने त्रिभुज के जो समरूप त्रिभुज है उनके क्षेत्रफल के आधार पर हमने परिमेय को कंप्लीट किया था। जिसने वो परिमेय नहीं देखे वो परिमेय देख लेना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस एक्सरसाइज से ये जो प्रश्नावली इससे वो क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और बाकी जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हम यहाँ पर प्रैक्टिस करने वाले हैं और जो वो परिमेय था उसी के आधार पर क्वेश्चन यहाँ पर होंगे। उसका जो फॉर्मूला था उसको दोबारा से यहाँ पर डिस्कस करेंगे और उसके बाद फिर उसके उदाहरण और प्रश्नावली को कंप्लीट करेंगे। चलो भाई देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे। तो यहाँ क्वेश्चन में सबसे पहले क्या है कि भाई पहला कॉन्सेप्ट इसके अंदर जो हमने सीखा था पिछले में परिमेय सीखा था, इस बार परिमेय को पूरा सिद्ध नहीं कर रहे, सिद्ध तो हमने पहले कर लिया था। अब उसके फाइनली जो कंक्लूजन था, जो उसका रिजल्ट था, उसके बारे में डिस्कस करते हैं कि भाई जो हमारे पास आया था उसी को यूज़ करके ही तो हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो इसमें ये चीज़ कहा गया था कि समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल के बारे में, यानी कहा जाए अगर एक त्रिभुज तुम्हारे पास ये दे रखा है जिसमें क्या रखा है ए बी सी, और एक दूसरा त्रिभुज थोड़ा सा बड़ा दे दिया जिसको कर दिया है पी क्यू आर, और अगर कहा जाए अगर कहा जाए त्रिभुज ए बी सी ये अगर समरूप होता है त्रिभुज पी क्यू आर के, अगर ये समरूप होता है तब इस परिमेय के अनुसार हम कह सकते हैं तब, ठीक है, तब क्षेत्रफल जो होगा ए बी सी का और क्षेत्रफल होगा पी क्यू आर का, भाई ये जो दोनों दोनों त्रिभुज इनके जो क्षेत्रफल है उनका जो अनुपात है वो क्या होने वाला है, वो उनकी भुजाओं, जो भुजाएं दे रखी है यानी ए बी बटे में पी क्यू कहा जाए, इन भुजाओं के अनुपात का वर्ग होगा। जैसे कि दूसरी भुजा की बात करें, भाई पहली भुजा हो गई, अब दूसरी भुजा अब क्या है बी सी और क्यू आर है, इसको भी लिख सकते हैं, यानी बी सी बटे में क्यू आर है, इसका भी वर्ग होगा। या फिर हम कह सकते हैं क्या चीज़, इस बी को यहाँ से हटाया हमने, यहाँ लिख देते हैं। तीसरा क्या है सी ए जो है और इधर से क्या जाएगा पी आर, मतलब सी ए और पी आर, इन भुजाओं का भी वर्ग होता है, इन भुजाओं के अनुपात का भी वर्ग होता है। यानी आसान भाषा में क्या कहा जाए, अगर दो त्रिभुज समरूप हैं तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात उनके भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। ये चीज़ यूज़ करनी है, इस कंसेप्ट को ही यूज़ करना है। और इसका हमने पिछली क्लास में इसको हमने पूरा सिद्ध किया था और अब जो करने वाले हैं इसी के आधार पर क्वेश्चंस करने वाले हैं। चलो भाई देखते हैं क्वेश्चंस कैसे कैसे हैं, तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आते हैं नेक्स्ट पे।
तो पहले हम इसमें डिस्कस करेंगे इसमें उदाहरण में, जो उदाहरण है इसमें जो प्रश्नावली है इससे पहले जो उदाहरण है उसको देखते हुए क्या कह रहे हैं। और उदाहरण में क्या रखा है भाई, आकृति छः दशमलव चार तीन जो ये आकृति आपको सामने दिख रही है में रेखाखंड एक्स वाई जो है वो त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए सी को ए सी के समांतर है, यानी ये एक्स वाई जो है ए सी के समांतर दे रखा है इसने। चलो भाई अच्छी बात है। इस त्रिभुज की वह बराबर क्षेत्रफलों वाले दो भागों में विभाजित करता है, यानी ये कहना चाहता है कि जो ये एक्स वाई रेखा है वो इस त्रिभुज को दो बराबर भागों में, मतलब दो क्षेत्रफल के हिसाब से बराबर भागों में बांटता है। चलो भाई ठीक है। अब इसने कहा है अनुपात ए एक्स बटे में ए बी ज्ञात कीजिए। भाई ए एक्स बटे में ए बी हमें ज्ञात करना है। अब देखते हैं कैसे होगा। चलो भाई इसमें देखते हैं, पहले लिखेंगे दिया है, क्या दे रखा है इसमें, दिया है में आएगा इसमें त्रिभुज ए बी सी में, इसमें दे रखा है भाई एक्स वाई जो है वो समांतर है ए सी के, पहली बात तो ये दे रखी है, ठीक है। उसके बाद दे रखा है त्रिभुज को वह बराबर क्षेत्रफलों में वाले दो भागों में विभाजित करता है, यानी हम कह सकते हैं क्या चीज भाई, क्षेत्रफल जो है किसका, ए एक्स वाई सी, इसका जो क्षेत्रफल है ये बराबर होगा त्रिभुज, त्रिभुज ना लिख के मैं डायरेक्टली भी लिख सकता हूँ, क्षेत्रफल बी एक्स वाई, भाई ये चीज़ें, यानी कहा जाए ये जो त्रिभुज है छोटा वाला इसका क्षेत्रफल और इसका क्षेत्रफल बराबर है, क्योंकि इसने कहा था जो ये एक्स वाई रेखा काटी गई है, रेखा खींची गई है, वो इन दोनों को बराबर क्षेत्रफल में बांट रहा है, तो वो हमने लिख दिया भाई ये चीज़ दिया हुआ है, यानी एक तो समांतर है और क्षेत्रफल बराबर है, ये चीज़ डन हो गई। चलो भाई ठीक है। अब इसमें करते हैं सिद्ध में, सिद्ध में क्या करना है, सिद्ध क्या ज्ञात करना है, हमें तो ज्ञात कर लेते हैं, ज्ञात करना है और क्या ज्ञात करना है, तो भाई ए एक्स बटे में ए बी इसको ज्ञात करना है भाई, ए एक्स बटे में ए बी क्या होगा इसको हमें ज्ञात करना है। डन, चलो भाई ठीक है, इसको ज्ञात कर लेते हैं। तो इसमें आते हैं भाई, इसमें हल में आते हैं, तो इसमें हम क्या कह सकते हैं, तो यहां पर हमें दिया हुआ है क्या कि त्रिभुज ए बी सी में एक्स वाई जो है वो समांतर है ए सी के, भाई एक्स वाई जो है समांतर है ए सी के, ये रेखा जो है वो इसके समांतर है। अब जब ये रेखा इसके समांतर होगी ना, तब यहाँ पे हम कह सकते हैं त्रिभुज बी एक्स वाई जो है वो बी ए सी के क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा। डन, चलो भाई लिख लेते हैं। तब हम इसमें पहले समरूप सिद्ध कर देते हैं, डायरेक्ट नहीं लिखेंगे, सिद्ध करके भाई ये कोण इस कोण के बराबर है और ये कोण इस कोण के बराबर है, ये चीज़ लिख के हम करेंगे इसको। तो भाई यहाँ पर समांतर है, तब हम कह सकते हैं त्रिभुज ए बी सी तथा ए बी सी तथा एक्स बी वाई एक्स बी वाई में, इसमें देखते हैं भाई क्या होगा। तो इसमें हम कह सकते हैं कोण जो है वो कौन सा, बी एक्स वाई बराबर होगा कोण बी ए सी के। अब भाई यहाँ पर क्या चीज़ है, एक रेखा खींची और दो समांतर, मतलब इसको मैं अलग से लिखता हूँ, दो समांतर लाइन है, एक रेखा खींची तो ये कोण इसके बराबर होता है, इसको क्या कहते हैं, तो एक ही ओर के संगत कोण कहा जाता है। तो हम इसको लिख सकते हैं भाई एक ही ओर के संगत कोण, भाई एक ही ओर के संगत कोण है भाई, ये चीज आ जाएगा यहाँ पे। डन, चलो भाई ठीक है, ये लिख दिया हमने, एक ही ओर के संगत कोण हो गए। अब वही चीज दूसरा क्या है, ये वाला कोण भी तो इसके बराबर है, यानी हम कह सकते हैं कोण बी वाई एक्स जो है ये बराबर हो जाएगा कोण बी सी ए के, और इसमें भी सेम रीजन आ जाएगा जो हमने यहाँ लिखा था। तो यहाँ मैं डैश डाल देता हूँ, याद रखना कि भाई इसी के नीचे वाला है तभी वो डैश डाला है, बार बार क्या लिखवा हो गया था। चलो भाई ठीक है। <laughs> अब आते हैं भाई, ये चीज़ दो चीज़ें आ गई। अब यहाँ पर क्या है, जब दो त्रिभुज में दो त्रिभुज में दो कोण बराबर हो जाते हैं तो तीसरा कोण भी बराबर हो ही जाएगा भाई, बी तो दोनों में सेम है, तो ये वह निश्चय लिखो चाहे मत लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। दो कोण बस बराबर हो गए तो आप उसमें भी समरूप लिख सकते हैं, यानी हम कह सकते हैं त्रिभुज ए बी सी समरूप हो जाएगा त्रिभुज एक्स बी वाई के, वो भी कैसे, कोण कोण समरूपता। ठीक है भाई, कोण कोण समरूपता हो गया और ये यहाँ पर हो जाता है। तो यहाँ पर ये चीज़ें समरूप हो गई। समरूप होने का मतलब क्या हुआ, तो अभी हमने पढ़ा है, क्या परिमेय पढ़ी है कि अगर दो त्रिभुज समरूप है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, उनके भुजा के अनुपात के वर्गों के बराबर होगा। तो यहाँ हम कह सकते हैं क्या भाई कि त्रिभुज ए बी सी इसका क्षेत्रफल जो है और त्रिभुज एक्स बी वाई इसका जो क्षेत्रफल है ये किसके बराबर होगा, तो ये इनके भुजाओं के अनुपात क्या था, ए एक्स और ए बी है, तो लेकिन फिलहाल हमारे पास क्या आ रहा है, तो ए बी आ रहा है, ठीक है, और बटे में क्या आएगा, बी एक्स आएगा, ए बी बटे में बी एक्स आएगा, यही आएगा, और इसका यहाँ पर ये वर्ग आ जाएगा। डन, इसका ये वर्ग आ जाएगा। अब इसने बोला है ये चीज़ हमें ज्ञात करनी है, लेकिन हमारे पास तो ए बी आ रहा है, ए बी आ रहा है, ये तो दिक्कत वाली बात है। कोई बात नहीं, इसको भी रिजॉल्व करेंगे, देखेंगे हम इसकी मदद से सॉल्व करेंगे। तो हमें पता है क्या कि भाई ए बी सी जो है ये पूरा क्षेत्रफल है। अब मैं बताऊं, ये फर्स्ट पार्ट था और ये सेकंड पार्ट था, दो हिस्सों में बांटा था, ठीक है। अब यहाँ पर ये हिस्सा और ये हिस्सा तो बराबर था ना, यानी अब मैं कह सकता हूँ यहाँ पर नेक्स्ट में यहाँ पर लिख सकता हूँ भाई त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल जो है ये कितना होगा, तो ये हम कह सकते हैं भाई दोनों त्रिभुज जो क्षेत्रफल ए एक्स वाई सी, क्षेत्रफल ए एक्स वाई सी प्लस में क्षेत्रफल क्या है B X Y, B X Y, B X Y इसके बराबर होगा। भाई ये दोनों क्षेत्रफल बराबर हैं, ठीक है। या फिर हम कह सकते हैं भाई दोनों तो सेम थे ना, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है दोनों तो सेम थे, सेम थे तो जुड़ के तो एक बन जाएगा वो। तो हम इसी को लिख सकते हैं क्या, इनको अगर जोड़ेंगे तो हम लिख सकते हैं भाई दो हो जाएगा क्षेत्रफल बी एक्स वाई, ये लिखा जा सकता है दो के साथ, ठीक है। ए बी सी आ गया भाई, ये हो सकता है। अब ये क्या है, ये तो दिया था इसलिए हमने लिख दिया, दिया है भाई, भाई ये बराबर था, ये बराबर जो है वो दिया हुआ था, उसी के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर लिख दिया है। अब इसको उठा के अगर मैं नीचे लाता हूँ तब क्या हो रहा है, तो क्षेत्रफल ए बी सी बटे में क्षेत्रफल बी एक्स वाई, ये जो क्षेत्रफल हमारे पास आ रखे हैं, ठीक है, ये कितना हो जाएगा भाई, इसको उठा के नीचे लाए तो इधर तो दो ही बचा ना, तो यहाँ पर ये दो बचा है और बटे में एक बचा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, दो बटे में एक आ गया। ओके चलो भाई ठीक है। अब यहाँ पर देखो ए बी सी और एक्स बी वाई या, या फिर कहा जाए बी एक्स वाई, बात एक ही होती है, इन दोनों का अनुपात कितना है, दो बटे एक है। यानी मैं लिख सकता हूँ भाई इसी को समीकरण एक लिखा, सॉरी दो लिखते हैं, इसको समीकरण एक लिखते हैं, ठीक है। और इन दोनों समीकरण से क्या कर सकते हैं हम, तो हम करते हैं भाई समीकरण एक तथा दो के अनुसार, भाई समीकरण एक तथा दो के अनुसार देखेंगे भाई क्या चीज़ हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ हम देख सकते हैं भाई क्षेत्रफल तो दोनों का बराबर है, मतलब लेफ्ट वाला दोनों का बराबर है, निकालना है राइट तो राइट पे आते हैं। तो राइट की बात करते हैं, राइट में कितना है, तो दो बटे एक बराबर में आने वाला है कितना, ए बी बटे में बी एक्स आने वाला है, ए बी बटे में बी एक्स आने वाला है, ठीक है भाई, इसका वर्ग आ गया। ओके तो भाई ये दोनों क्षेत्रफल तो बराबर है, तो भाई राइट वाले भी दोनों बराबर होंगे। इसका वर्ग हटाएंगे इधर रूट लग जाएगा, तो यहाँ आ गया रूट दो बटे में एक आ गया, और यहाँ यही चीज़ सेम आ गई, ए बी बटे में बी एक्स आ गया। चलो भाई डन आ चुका है। अब हमें निकालना क्या था आखिर, तो हमें ए बी बटे बी एक्स ना निकाल कर हमें निकालना था क्या, ए एक्स बटे में ए बी निकालना था। तो भाई एक तो एक ए एक्स एक्स्ट्रा आ गया, और ऊपर से ए बी नीचे है, ए बी नीचे है, तो भाई इसके ए बी को हम नीचे करते हैं पहले, तो भाई ए बी को नीचे कैसे करेंगे, तो इसको उल्टा करेंगे। तो क्या इसी को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, ए बी बटे में, सॉरी ए बी नहीं, इसको तो उल्टा कर रहे हैं ना हम, तो बी एक्स बटे में ए बी, क्या ये लिखा जा सकता है भाई? इसको मैंने उल्टा लिख दिया है तो भाई इसको भी उल्टा करना पड़ेगा। तो ये कितना आ रहा है, ये आ गया एक बटे में रूट दो आ गया। चलो भाई ठीक है। और उसके बाद हमें बी एक्स नहीं चाहिए, हमें ये बी एक्स नहीं चाहिए, हमें ए एक्स चाहिए। और वो कैसे आएगा, तो उसको अगर ए बी में से बी एक्स को घटा दे तो आ जाएगा। अब ए बी मतलब पूरा, पूरा मतलब एक है यहाँ पे, यानी हम क्या करेंगे, एक से दोनों तरफ घटाएंगे, एक से दोनों तरफ घटाएंगे, ठीक है, तब ये आने वाला है आंसर। अब वो कैसे आएगा भाई, ए बी इधर जाएगा तो ये आ जाएगा ए बी माइनस में बी एक्स बटे में ए बी बराबर में इस रूट टू को इधर भेजेंगे, रूट टू माइनस एक बटे में एक आ गया, ये आ गया। अब देखिए ए बी माइनस में बी एक्स क्या होता है, तो भाई ए बी में से बी एक्स गया तो क्या बचा, तो भाई ए बी में से बी एक्स जाएगा तो ए एक्स ही तो बचेगा, तो ए एक्स आ गया है। तो हम देख सकते हैं भाई ये आंसर अब क्या आ चुका है, तो ये आ गया ए एक्स बटे में ए बी और बराबर में आ गया है रूट दो माइनस में एक आ चुका है, और, और, और नीचे रूट दो भी आएगा। ये एक क्या कर रहा है यहाँ पे, रूट दो आएगा यहाँ तो, ठीक है भाई, ये नीचे रूट दो आ रखा है। ओके, तो यहाँ हम देख पा रहे हैं ए एक्स बटे ए बी क्या आ चुका है, रूट दो माइनस एक बटे में रूट दो आ चुका है। और क्या यही निकालना था हमें, तो ए एक्स बटे ए बी हमें यही ज्ञात करना था और ये ज्ञात हो चुका है, आंसर आ चुका है। ओके, तो यहाँ पे हमने भाई इस क्षेत्रफल के फॉर्मूले को लगाया है, जिस परिमेय के आधार पर है वो लगाया है बिल्कुल। तो यहाँ हमने क्या देखा है, सबसे पहले दोबारा थोड़ा सा रिवाइज करवाता हूँ। तो इस क्वेश्चन में क्या हुआ है, तो ये रेखा इसके समांतर दे रखी थी और ये क्षेत्रफल इसके बराबर दे रखा था, ठीक है। अगर ये समांतर है तो हमने इस त्रिभुज, छोटे त्रिभुज को बड़े त्रिभुज के समरूप किया, तो भाई समरूप यहाँ पर हुआ, ये चीज़ हो गया, कौन कौन समरूप था। अब जब समरूप है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात उनके भुजा के अनुपात के वर्ग के बराबर होगा, जो कि हमने कर दिया, ठीक है। अब ये किया है तो उसके बाद से क्या है भाई, हमें दे रखा है जो बड़ा त्रिभुज है वो बाकी दो छोटे त्रिभुजों के योग के बराबर तो होगा उनके क्षेत्रफल के, और दोनों बराबर थे इसलिए इसको हमने दो करके लिख दिया। और यहाँ से जब इसको नीचे लाया तो यहाँ पर भी एक समीकरण बन गई हमारी, और समीकरण दो और एक को जब हमने देखा तो उनमें लेफ्ट वाला दोनों बराबर था तो राइट वाले को हमने बराबर कर दिया। और यहाँ से हमने जब वर्ग को हटाया तो यहाँ से ए बी बटे बी एक्स आया, और यहाँ पर हमें अपना आंसर निकालने के लिए एक से घटाना पड़ा है और वहाँ पर आंसर आ गया। डन। चलो भाई ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर देखा है प्रश्नावली 6.4 का जो पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन पर आ चुके हैं। तो यहाँ देखिए भाई क्या कह रखा है कि मान लीजिए ए बी सी और डी ई एफ क्या है, समरूप है, और इनके क्षेत्रफल क्रमशः चौंसठ और 121 है, तो भाई ई एफ और बी सी ज्ञात कीजिए। यानी इसने कह रखा है कि भाई एक त्रिभुज यहाँ पर है जो कि ए बी सी है और दूसरा क्या है, दूसरा डी ई एफ है, ठीक है भाई। ए बी सी का क्षेत्रफल चौंसठ है और डी ई एफ का क्षेत्रफल 121 है। और उसके बाद क्या रखा है, ई एफ जो है वो 15 है, 15.4 है, ठीक है। और बी सी हमें ज्ञात करना है, ये हमें ज्ञात करना है भाई, कैसे ज्ञात होगा, कैसे ज्ञात होगा? तो इसके अंदर क्या है, तो सबसे पहले लिखाएंगे दिया है। दिया है में क्या कंडीशन है, तो हमें दे रखा है त्रिभुज ए बी सी समरूप दे रखा है त्रिभुज डी ई एफ के, भाई ये समरूप दे रखा है, ठीक है। त्रिभुज ए बी सी है जो समरूप दे रखा है डी ई एफ के, डन। चलो भाई ठीक है, ये चीज़ हो गया। उसके बाद क्या चीज़ है, उसके बाद हमें दे रखा है भाई ई एफ जो है, सॉरी क्षेत्रफल दे रखा है, क्षेत्रफल ए बी सी ये दे रखा है हमें चौंसठ, और उसके बाद क्षेत्रफल दे रखा है डी ई एफ ये दे रखा है 121। भाई ये दो चीज़ें दे रखी है हमें, डन। भाई ये पहला दे दिया और दूसरा ये चीज़ दे रखा है, ओके। उसके बाद साथ साथ में हमें दे रखा है कि भाई ई एफ जो है वो 15.4 है और बी सी हमें ज्ञात करना है, मतलब हम आएंगे यहाँ पर ज्ञात करने में, ज्ञात करना है हमें, यहाँ पर आएगा भाई बी सी हमें ज्ञात करना है, ठीक है भाई। अब इसमें आते हैं हल में, तो हल में क्या कह सकते हैं भाई, अगर ये दोनों त्रिभुज समरूप है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात उनके भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होगा। तो इसमें लिख सकते हैं हम क्या भाई, त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल किसका, ए बी सी, और नीचे है क्षेत्रफल डी ई एफ, इन दोनों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनके भुजाओं के अनुपात के वर्गों के बराबर होगा। यानी हम कह सकते हैं बी सी बटे में ई एफ कर सकते हैं, यानी मैंने लिखा बी सी बटे में ई एफ लिखा है, ठीक है, इसका वर्ग कर दिया, डन, इसका वर्ग कर दिया है। अब इसमें हम देख सकते हैं भाई इसका क्षेत्रफल कितना था, तो ये चौंसठ था, ये कितना था तो 121 है, ये कितना है तो भाई ये तो बी सी तो एक्स मैंने माना हुआ है, ई एफ कितना है 15.4 है, ठीक है, ये आ गया, ठीक है। चलो भाई अब इसके बाद आप लोग ये करोगे भाई एक्स को स्क्वायर कर दोगे, 15.4 का वर्ग निकालोगे, उसको इधर भेजोगे, फिर काटोगे पीटोगे तब आएगा आंसर, बहुत लेंथी हो जाएगा। ऐसा नहीं करना, जब आपको दिख रहा है यहाँ पर वर्ग है तो वर्ग से वर्ग काट देते हैं ना, और वो कैसे होगा, तो चौंसठ किसका वर्ग होता है, आठ का, और एक सौ इक्कीस ग्यारह का, यानी हम इसको लिख सकते हैं आठ बटे में ग्यारह, इसका वर्ग आएगा। इसको लिख सकते हैं एक्स बटे में पंद्रह पॉइंट चार है, इसका वर्ग आएगा। अब वर्ग से वर्ग खत्म हो जाएगा, यानी दोनों तरफ रूट लगाओगे तो वर्ग से वर्ग खत्म हो जाएगा। अब इसके बाद हम डायरेक्टली लिख सकते हैं आठ बटे ग्यारह बराबर में एक्स बटे में पंद्रह पॉइंट चार।
ये आ चुका है, डन। ठीक है भाई, अब इस पंद्रह पॉइंट चार को ऊपर भेजोगे या यहीं से काट दो, कितने में कटेगा, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह चौक चौवालीस, एक पॉइंट चार पर कट गए। ठीक है, एक पॉइंट चार ऊपर जाएगा तो आठ एकम आठ, आठ चौक बत्तीस, मतलब ये आ गया ग्यारह पॉइंट दो आ गया है। ये भी क्या मैं मीटर में है ना, सेंटीमीटर में है, सेंटीमीटर में आ गया। ठीक है भाई, ये आ चुका है हमारे पास। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास x का मान आ गया ग्यारह पॉइंट दो, यानी ये x कितना है ग्यारह पॉइंट दो है, और यानी BC का मान कितना आ चुका है ग्यारह पॉइंट दो। डन। चलो भाई ठीक है, इसको आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर दे रखा है एक समलंब ABC है, ABCD है, मतलब एक समलंब चतुर्भुज है जो कि ABCD है। अब इसमें दे रखा है जिसमें AB समांतर है DC के, AB जो है DC के समांतर है। चलो एक बना देते हैं हम, तो बनाएंगे तो कुछ ऐसा बन जाएगा। ये आ रहा है हमारे पास A, B, C और D, ये चीज़ हो चुका है, जिसमें ए बी जो है वो समांतर है डी सी के, ए बी जो है डी सी के समांतर है, के विकर्ण परस्पर ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं, यानी कि इसका ये विकर्ण है और इसका ये विकर्ण है, ये दोनों कहाँ छेद प्रतिच्छेद करते हैं, तो यहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, ओ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। डन। चलो भाई ठीक है। यदि ए बी जो है वो दो सी डी के बराबर है, ये जो ए बी जो है वो सी डी के डबल के बराबर है, ए बी जो है सी डी का डबल है, ये चीज़ दे रखा है। ठीक है भाई, यानी कि अगर मैं कहूँ कि ये एक्स है तो ये कितना होगा, तो ये दो एक्स होगा, याद रखना डबल का मतलब ये हो गया। ठीक है, चलो भाई अच्छी बात है। अब इसने कह रखा है कि तो त्रिभुजों ए ओ बी और सी ओ डी के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए, मतलब ए ओ बी यानी ये वाला जो आपके पास ए ओ बी है और सी ओ डी ये वाला, इन दोनों के क्षेत्रफलों का अनुपात निकालना है। ठीक है, चलो भाई निकाल लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो भाई अनुपात निकालने के लिए अगर दोनों अगर दोनों समरूप हो जाए तो मजा आ जाएगा। चलो भाई करते हैं, समरूप भी कर देते हैं। तो यहाँ पर पहले आते हैं दिया है हमें भाई क्या क्या चीज़ दे रखा है, तो यहाँ पर हम देखेंगे भाई ए बी जो है वो समांतर है डी सी के, ये हमें दे रखा है। ठीक है, और दे रखा है क्या, ए बी जो है वो डबल है सी डी के, ये हमें दे रखा है। ये दो बातें दे रखी है। अब इसमें हमें ज्ञात क्या करना है भाई, ज्ञात करना है, और ज्ञात करना है हमें क्या, क्षेत्रफल ए ओ बी और बटे में क्षेत्रफल सी ओ डी, इन दोनों के क्षेत्रफल का जो अनुपात है वो हमें ज्ञात करना है, क्या आएगा। डन, चलो भाई ठीक है। अब उसके बाद हम आते हैं इसमें हल में, हल करते हैं भाई। हल क्या चीज़ है, हल के में आते हैं तो हल में कहा जाए तो हम कह सकते हैं भाई क्या कि जो दो त्रिभुज हैं हमारे पास ए ओ बी और सी ओ डी, इनको करते हैं समरूप। अगर ये दोनों त्रिभुज समरूप हो गए तो भाई सब मामला खत्म, करते हैं भाई समरूप। तो हम आते हैं भाई त्रिभुज ए ओ बी तथा त्रिभुज सी ओ डी में, ठीक है, एक मिनट, ये आ गया भाई, ठीक है। इन दोनों त्रिभुज में क्या क्या चीज़ें बराबर था। अब देखिए यहाँ पर क्या ये कोण इस कोण के बराबर होगा, क्या होगा भाई, ये लाइन इसके समांतर है ना, तो ये कोण इसके बराबर होगा, तो वही रीजन बताइए क्या होगा, रीजन फटाफट बताइए। कोण बी ए ओ बराबर में होगा कोण डी सी ओ, क्या होगा, तो भाई जिसने अंत एकांतर कोण बोला है भाई बिल्कुल सही बोला है, तो यहाँ पर यह आएगा क्या, अंत एकांतर कोण, ठीक है, ये चीज हो गया, डन। अब नेक्स्ट की बात करते हैं, तो क्या ये कोण भी इस कोण के बराबर होगा, तो भाई बिल्कुल होगा, क्योंकि ये भी तो दो समांतर रेखाओं को काट रहा है। तो हम कह सकते हैं कोण ए बी डी जो है वो बराबर होगा ए बी डी किसके, ए बी डी, डी क्यों करेंगे हम, ओ तक, ओ तक ही ले जाते हैं। ये हो जाएगा कोण सी डी ओ के बराबर होगा, और सेम रीजन, वही सेम रीजन लिखा, बात खत्म करी। अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं क्या चीज़, कि दोनों त्रिभुज जो हैं उनके दो कोण बराबर हो गए, यानी कि वो समरूप हो गए। तो हम लिख सकते हैं तब त्रिभुज ए ओ बी समरूप हो जाता है त्रिभुज सी ओ डी के, वो भी कोण कोण समरूपता, भाई कोण कोण समरूपता से समरूप हो गया, डन। चलो भाई ठीक है, ये चीज़ हो गया है। अब यहाँ से हम कह सकते हैं भाई कोण कोण समरूपता जब आ चुका है तो बचा ही क्या फिर, फिर तो भाई भुजाएं अनुपात में होगी। तो हम लिख सकते हैं भाई क्या, ए ओ बटे में, अब देखो भुजाएं तो अनुपात में नहीं निकालना, हमें क्या निकालना है, हमें भाई भुजाएं तो इसके अनुपात में होगी वो तो ठीक है, लेकिन हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है इसमें क्षेत्रफलों का अनुपात। तो भाई दो जब त्रिभुज समरूप हो गए तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, तो हम कह सकते हैं भाई क्षेत्रफल जो है ए ओ बी बटे में क्षेत्रफल जो है सी ओ डी, ये हमारा हो जाएगा भाई ए बी बटे में डी सी। क्या ये लिख सकते हैं भाई ए बी डी सी, तो बोलोगे नहीं, क्यों, क्योंकि वर्ग भी लगाना है, तो भाई वर्ग लगाए बिना काम नहीं चलेगा, इजी हो गया। चलो भाई ठीक है। अब देखो इसी के अंदर हम लिख सकते हैं क्या चीज़, इसी के अंदर हम लिख सकते हैं भाई ए बी, ए बी क्या है, तो हम देख पा रहे हैं भाई ए बी जो है वो दो सी डी के बराबर है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, नीचे स्टेप में लिख लेते हैं, ए बी जो है वो दो सी डी के बराबर है, सी डी या डी सी कुछ भी लिख सकते हो, तो सी डी लिख दिया, नीचे भी सी डी लिख दिया है, ठीक है, और इसका वर्ग हो जाएगा भाई ए बी की जगह दो सी डी लिख दिया है, डन। और यहाँ पर रीज़न लिख दिया है कि भाई दिया है तो भाई ये दिया हुआ था इसलिए लिख दिया हमने। अब यहाँ से ये कट गया भाई, कट गया, बचा क्या दो बटे एक, यानी अब हम लिख सकते हैं इसमें क्या कि भाई क्षेत्रफल जो हमारे पास आ रहा है, कौन सा क्षेत्रफल आ रहा है, क्या क्या नाम है इसके, ए ओ बी और सी ओ डी, ए ओ बी और क्षेत्रफल है सी ओ डी, इन दोनों के त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात कितना आ रहा है, तो इनका आ रहा है दो बटे में एक का वर्ग आ रहा है। यानी हम कह सकते हैं क्या कि भाई दो और एक का वर्ग है, यानी इसको लिख सकते हैं डायरेक्टली। देखो ये तो पीछे लिखा हुआ था, ये तो मैंने जस्ट ध्यान में रहे उसलिए लिख दिया है। अब ये चीज़ें दे रखे तो इसका वर्ग करते ही क्या हो जाएगा, ये भाई वर्ग करते ही ये चार हो जाएगा और इसका आंसर आ गया हमारे पास चार बटे एक और ये आंसर आ गया। डन। चलो भाई ठीक है, इसको आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होता है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो भाई, हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ दे रखा है आकृति छः दशमलव चार चार जो ये आपके सामने दिया हुआ है, इसमें दे रखा है एक ही आधार बीसी पर दो त्रिभुज एबीसी और डीबीसी बनते बने हुए हैं। यानी देखो बीसी एक आधार है, इसी पर क्या है एबीसी बना हुआ है और इसी पर डीबीसी बना हुआ है, ठीक है, दोनों बने हुए, चलो भाई ठीक है। यदि एडी बीसी को ओ पर प्रतिच्छेद करता है, भाई ए एडी है, हाँ एडी और बीसी जो ओ पर प्रतिच्छेद कर रहा है, डन भाई, चलो भाई ठीक है। तो दर्शाइए कि भाई क्षेत्रफल एबीसी और डीबीसी का, यानी एबीसी कौन सा क्षेत्रफल है, इधर वाला एबीसी का क्षेत्रफल और डीबीसी का जो क्षेत्रफल है, इन दोनों का जो अनुपात है वो एओ बटे में डीओ के बराबर है। चलो भाई देख लेते हैं कैसे अनुपात बराबर है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या चीज़ है, यहाँ पर हम सबसे पहले लिखेंगे दिया है, तो दिया है में क्या है, इसमें दिया है में आ जाएगा त्रिभुज एबीसी तथा त्रिभुज डीबीसी एक ही आधार, भाई दोनों जो त्रिभुज है वो एक ही आधार को इस पे है, डीसी बीसी पर है, ये हमें दिया हुआ है, ठीक है भाई। अब हमें ज्ञात करना है, इसमें ज्ञात नहीं सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। सिद्ध करने है की बात करें तो यहाँ पर हम देख सकते हैं भाई सिद्ध करने में क्या हो जाएगा, तो भाई एरिया मतलब क्षेत्रफल जो है, यानी क्षेत्रफल जो है ए बी सी और बटे में क्षेत्रफल डी बी सी, ये बराबर हो जाएगा ए ओ और डी ओ के बराबर हो जाएगा। डन, चलो भाई ठीक है, ये चीज हो जाएगा। अब आते हैं इसमें नेक्स्ट पे, ये तो सिद्ध करना में आ गया। अब आते हैं सिद्ध में। सिद्ध से पहले इसमें थोड़ी रचना करते हैं, और रचना में क्या करेंगे तो यहाँ पर एक लंब खींचेंगे, यहाँ पर एक लंब हम खींच लेते हैं, यहाँ से एक लंब हमने यहाँ खींची है और यहाँ से एक लंब हम यहाँ खींच देंगे, ठीक है। यहाँ कहाँ तक होता है, डी तक हो गया, डी के बाद ई आ गया और ये एफ आ गया, ठीक है भाई, ये चीज़ हो गई। ये दो हमने इसमें रचनाएं की है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे रचना में क्या, रचना में यहाँ पर लिख सकते हैं हम ए ई, ए ई जो है वो लंब है, किस पर लंब है, तो सी डी पर है, सी बी पर, ठीक है भाई। और साथ में क्या है, डी एफ जो है वो लंब है किस पर, तो वो बी सी पर है, ठीक है भाई। डी एफ जो है वो बी सी पर लंब है और ए ई जो है वो बी सी पर लंब है, दोनों ही बी सी पर लंब है, ठीक है, लंब लिख दिया हमने। अब उसके बाद हम आते हैं सिद्ध पे। सिद्ध की बात करें तो हमें निकालना है भाई दोनों का क्षेत्रफल, तो भाई क्षेत्रफल ही निकालते हैं। तो हमने लिखा वही चीज़ भाई, क्षेत्रफल ए बी सी और क्षेत्रफल डी बी सी, ये क्या होगा, तो क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो आधार गुणे में ऊंचाई, यही होता है। तो हम इसमें लिख सकते हैं भाई एक बटे दो, और आधार क्या है, ए बी सी की बात करें, ए बी सी ये हमारे पास है, इसका आधार बी सी है और ऊंचाई क्या है, ए ही है, जो लंबवत होता है वही ऊंचाई होती है। तो हम कह सकते हैं बी सी गुने में ए ई, ये चीज़ आ गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट नीचे आएंगे तो नीचे की बात करें तो क्या आ रहा है यहाँ पे, यहाँ की बात करें तो इसमें आधार कितना है, बी सी है, और ऊंचाई कितनी है, तो डी एफ है, दो चीज़ हो गई, यानी एक बटे दो। आधार की बात करें तो डी बी सी है और ऊंचाई की बात करें तो डी एफ है, ठीक है। हाफ से हाफ कट गया, बी सी से बी सी कट गया, नहीं इसका आंसर कितना आ रहा है, इनके पास ही जो आ रहा है वो क्षेत्रफल आ गया है। क्षेत्रफल किसका है, ए बी सी, और क्षेत्रफल डी बी सी, ये आ चुका है ए ई बटे में डी एफ, ये आ चुका है ए ई बटे में डी एफ। अब क्या हमें यही निकालना था, तो नहीं भाई, ए ई बटे में डी एफ तो नहीं निकालना था हमें, हमें निकालना है ए ओ बटे में ओ डी निकालना है, और वो कैसे होगा, तो देखो यहाँ तक ये पहला हो गया, तो इसको समीकरण एक लिख के छोड़ देते हैं और आते हैं नेक्स्ट पे। तो यहाँ पर क्या है, ए ओ और ओ डी चाहिए, तो हम इन दोनों त्रिभुज को समरूप कर देते हैं। कौन से, ए ओ ई और डी ओ एफ को समरूप करते हैं, तो भाई चीज़ें हो जाएगी। अब कैसे होगा, तो यहाँ देखते हैं भाई, त्रिभुज ए ओ ई तथा डी ओ एफ में भाई ये दो, ये जो दो त्रिभुज हैं इनमें देखते हैं भाई कौन सा, ए ओ ई और डी ओ एफ, इन दोनों त्रिभुज में देखते हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं भाई कोण कौन सा है, कोण ए ई ओ बराबर में क्या आ रहा है, कोण डी एफ ओ, ठीक है, यानी क्या हो रहा है, कोण ए ई ओ और डी एफ ओ, इन ये दोनों कोण बराबर के हैं। क्यों बराबर है, क्योंकि भाई दोनों नब्बे के हैं। तो हम लिख सकते हैं प्रत्येक नब्बे डिग्री, ठीक है, डन। चलो भाई ठीक है। उसके बाद हम देख सकते हैं ये कोण इसके बराबर है, भाई है कि नहीं है, बिल्कुल है। तो हम लिख सकते हैं कोण ए ओ ई बराबर में होगा कोण बी ओ एफ, ठीक है, बी ओ एफ दोनों बराबर है, ए ओ ई है और बी ओ पी नहीं है, डी ए डी ओ एफ, ठीक है, ए ओ ई ये लिख दिया हमने और डी ओ एफ बराबर है, तो क्यों बराबर है, तो हम इसमें लिखेंगे शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है भाई, ये शीर्षाभिमुख कोण हो चुका है, डन। चलो भाई ठीक है। अब यहाँ पर ये शीर्षाभिमुख कोण हो गया, दोनों कोण बराबर हैं, नब्बे डिग्री भी बराबर है, दो चीज़ आपकी बराबर हो चुकी है। अब इसके बाद हम देखते हैं दो कोण बराबर होने से क्या होता है, तो भाई दो कोण बराबर होने से दोनों समरूप हो जाते हैं। तो अब हम लिख सकते हैं कि क्या लिखेंगे भाई, अरे इसको तो इरेज करें कि त्रिभुज ए आगे क्या है ओ ई समरूप हो जाएगा त्रिभुज डी ओ एफ, बिल्कुल ठीक है भाई, ये दोनों त्रिभुज समरूप हो गए, वो भी कैसे, कोण कोण समरूपता, ठीक है, कोण कोण समरूपता से ये चीज़ें समरूप हो जाती है, तो ये भाई समरूप हो गया। और समरूप होने से फायदा, समरूप होने से ये फायदा है कि इसकी भुजाएं एक ही अनुपात में हो जाएगी। तो हम इसमें लिख सकते हैं क्या कि भाई ए ओ बटे में डी ओ बराबर में ए ई बटे में डी एफ, ये चीज़ हो जाएगा। ये हमारी समीकरण दो हो गई है और यहाँ पर समीकरण एक हो गई है, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, ए ओ बटे में डी ओ, ठीक है, ए ई बटे में डी एफ, ए ई बटे में डी एफ, हाँ बिल्कुल ठीक है भाई। समीकरण एक आ चुका है, समीकरण दो आ चुका है, दोनों को जब इक्वेट करेंगे, बराबर लिखेंगे, तो आप क्या देख सकते हैं, तो देख सकते हैं भाई ए ई बटे डी एफ तो दोनों के राइट में है भाई, इधर भी है उधर भी था, ठीक है। अब दोनों राइट में बराबर तो लेफ्ट वाला भी बराबर हो जाएगा, तो हम सीधे लिखेंगे समीकरण एक तथा दो के अनुसार, ठीक है भाई, समीकरण एक तथा दो के अनुसार क्या होगा, तो हम इसमें लिख सकते हैं भाई क्षेत्रफल, क्या नाम था क्षेत्रफल का, ए बी सी और D B C, A B C और डी बी सी, इसमें कह सकते हैं भाई क्षेत्रफल ए बी सी और डी बी सी जो है वो ए ई बटे डी एफ की जगह हम क्या लिख रहे हैं, तो इसकी जगह लिख रहे हैं ए और डी ओ, और यही हमें ज्ञात करना था, यही हमें ज्ञात करना था, और यही हो गया हमारा इति सिद्धम, ठीक है, डन। चलो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ओके चलो भाई हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ है यदि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल बराबर हों, मतलब कोई दो समरूप त्रिभुज हैं उनके क्षेत्रफल बराबर दे रखे हैं, तो सिद्ध कीजिए कि वे त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं। वो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं, ये भी सिद्ध करना है। तो भाई इसमें देखते हैं भाई दिया है क्या, तो भाई दिया है देख में कहा जाए तो इसमें हम कह सकते हैं भाई दो जो त्रिभुज है, मान लो दो त्रिभुज मैंने बना दिए, एक है ए बी सी और एक दे रखा है पी क्यू आर, ठीक है। इसलिए कहा है दिए हुए में क्या है कि दो समरूप त्रिभुज हैं और उनके क्षेत्रफल बराबर हैं, यानी हमें दिया हुआ है त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, और साथ में दे रखा है क्षेत्रफल जो है ए बी सी का वो बराबर है क्षेत्रफल पी क्यू आर के। भाई ये चीज़ें हमें बराबर दे रखी हैं, डन। चलो भाई ठीक है। अब उसके बाद हम आते हैं, दिया है तो आ गया है, अब हमें देखना है कि हमें सिद्ध क्या करना है। तो सिद्ध करना है कि वो त्रिभुज सर्वांगसम है, भाई वो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, ये भी सिद्ध करना है। तो हम लिखते हैं भाई सिद्ध करना है त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज पी क्यू आर के। अब सर्वांगसम क्या होता है? सर्वांगसम का मतलब है दोनों त्रिभुज एग्जैक्ट सेम हो जाएंगे, बिल्कुल सेम हो जाएंगे, ना कोई छोटा ना कोई बड़ा, ना किसी के कोई एंगल अलग होंगे और ना कोई भुजा होगी, सारे भुजाएं बराबर, सारे कोण बराबर, ठीक है, ये चीज़ें हैं। चलो भाई ठीक है, ये चीज़ कर लेते हैं। तो इसमें आते हैं भाई हल में, मतलब इसके सिद्ध पे आते हैं, सिद्ध में आते हैं। तो सिद्ध की बात करें कि जब त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, तो उस कंडीशन में क्या होगा? तो उस कंडीशन में कह सकते हैं एक तो समरूप है, चलो समरूप को बाद में लिखेंगे, समरूप को बाद में लिखेंगे, इसमें क्षेत्रफल पे आ जाते हैं, ठीक है भाई। हमने लिखा जब क्षेत्रफल दोनों बराबर हैं, जब क्षेत्रफल बराबर है, ये तो हमें दे रखा है, तो इसको अगर उठा के मैं नीचे ले आऊं तो क्या हो जाएगा? तो हम लिख सकते हैं क्षेत्रफल ए बी सी बटे में क्षेत्रफल कितना आ जाएगा पी क्यू आर, और अगर मैं उसको उठा के नीचे लाता हूँ यहाँ तो एक बचा ना, यहाँ तो एक बचा, और ये आ गई समीकरण एक, ठीक है, ये समीकरण एक आ गया, डन। अब उसके बाद क्या है, और त्रिभुज ए बी सी जो है वो समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, जो कि हमें दिया था, भाई दिया ही था ना ये, भाई समरूप है, ये चीज़ तो दे रखा है। अगर ये समरूप है इसका मतलब क्या होगा, तो हम लिख सकते हैं तब क्षेत्रफल जो आ रहा है एबीसी का और क्षेत्रफल जो आ रहा है पी क्यू आर का, वो उनके भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होगा। यानी हम कह सकते हैं ए बी बटे में ए बी बटे में पी क्यू का वर्ग होगा बराबर में बी सी बटे में क्यू आर का वर्ग होगा और बराबर में ए सी बटे में पी आर का वर्ग होगा। ये चीज़ हो गया, ठीक है। यहाँ अगर दोनों समरूप त्रिभुज हैं तो उनके भुजा तो क्षेत्रफलों का अनुपात जो होगा उनके भुजाओं के अनुपात के वर्गों के बराबर होगा। भाई ये चीज़ होगा, डन भाई। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं ये समीकरण एक है और ये समीकरण आ गया दो। अब हम क्या देख पा रहे हैं भाई, ये ए बी मतलब दोनों का क्षेत्रफल जो है तो एक था, यानी ये पूरा एक है, यानी सबके बराबर हम एक लिख सकते हैं। तो हम इसमें लिखेंगे समीकरण एक तथा दो के अनुसार, समीकरण एक तथा दो के अनुसार क्या होगा, तो हम इसमें लिख सकते हैं भाई क्या कि ए बी बटे में पी क्यू का वर्ग जो है वो एक के बराबर होगा, ठीक है। और यहाँ से हम लिख सकते हैं क्या चीज हो जाएगा, तब ये वर्ग हटाओगे तो इधर एक ही रहेगा और पी क्यू को उठा के इधर लेके जाओगे तो क्या हो जाएगा, ए बी बराबर में पी क्यू आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिख सकते हैं भाई क्या, बी सी बटे में क्यू आर का जो वर्ग है ये भी एक के बराबर होगा, ठीक है। अब इसमें भी लिख सकते हैं भाई वर्ग है तो वर्ग इस साइड जाएगा तो नीचे वाले को हम उठा के दूसरी साइड ले, ले आ सकते हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं भाई बी सी बराबर में क्यू आर आ जाएगा। चलो भाई बिल्कुल ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं क्या, तो यहाँ पर ए सी बटे में पी आर के, इसका वर्ग जो है किसके बराबर होगा, तो ये भी एक के बराबर होगा। भाई तीनों ही तो एक के बराबर होंगे, भाई तीनों एक के बराबर होंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं पी आर को उठा के उधर लेके जाएंगे तो ए सी बराबर में पी आर आ गया। चलो भाई ये चीज़ आ गया। अब यहाँ से कंक्लूजन ये निकला कि इन इस त्रिभुज के इस त्रिभुज के सारे भुजाएं बराबर है। अब जब सारे भुजाएं बराबर है तो उस कंडीशन में क्या लिखेंगे, तब त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो गया त्रिभुज पी क्यू आर के, और वो भी रीजन क्या है, भुजा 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 से सर्वांगसम, क्योंकि दोनों त्रिभुज बराबर हो चुके हैं। ओके चलो भाई ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर ये क्वेश्चन समाप्त होता है, यही चीज़ हमें निकालनी थी। और उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो भाई मैं इरेज कर देता हूँ इसे।
ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है भाई, प्रश्न पाँच है, एक त्रिभुज ए बी सी की भुजाएँ A B B C C A के मध्य बिंदु क्रमशः क्या है, डी ई एफ है। तो उस कारण से बोला है इसने डी ई एफ और ए बी सी के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात करना है। ठीक है, चलो भाई देखते हैं कैसे होगा। तो यहाँ पहले हम इसका चित्र बना लेते हैं भाई कैसा है। जैसे कि हमने एक त्रिभुज बनाया पहले A B C, A B C, भाई चित्र बना लिया। अब इसके बाद इसने कहा है कि भाई ए बी का मध्य बिंदु क्या है, डी है, तो हमने यहाँ पर लिखा ए बी पर डी लिख दिया। ठीक है, उसके बाद ई किस पे है, तो बी सी पर है, तो बी सी पर ई लिख दिया, और ए सी पर एफ है। ठीक है भाई, इसको हम मिला लेते हैं, ये इतना हो गया, ये चित्र हमें दिया हुआ है। ओके, अब इसने कहा है डी ई एफ और ए बी सी के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करना है, मतलब ये छोटा वाला त्रिभुज और एक बड़ा वाला त्रिभुज, इन दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात निकालना है। ओके, चलो भाई करते हैं कैसे होगा सॉल्व। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखते हैं भाई दिया हुआ क्या है, पहले वो लिख लेते हैं। दिया है, दिया है की बात करें तो यहाँ हमें दे रखा है क्या चीज़, तो भाई हमें दे रखा है ए त्रिभुज ए बी सी में क्या चीज़ है भाई, ए बी बी सी और सी ए का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु डी ई, क्रमशः भी लिख देते हैं भाई, क्रमशः क्रम के अनुसार है, क्रमशः डी ई और एफ है। भाई ये चीज़ तो हमें दे रखी है कि भाई डी ई एफ जो है वो मिड पॉइंट है, मध्य बिंदु है। डन, चलो भाई ठीक है। अब हमें ज्ञात करना है इसमें क्या, तो ज्ञात करना में आते हैं भाई क्या, हम्म ज्ञात करना की बात करें तो यहाँ हमें दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, यानी हम लिख सकते हैं भाई क्या, क्षेत्रफल डी ई एफ और क्षेत्रफल है हमारे पास ए बी सी, इन दोनों क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात करना है, मतलब यही हमें ज्ञात करना है। डन, चलो भाई ठीक है, करते हैं इस क्वेश्चन को स्टार्ट। तो हल पे आते हैं इसमें, तो हल में स्टार्ट करते हैं तो क्या चीज़ है यहाँ पर, तो यहाँ हम देख सकते हैं भाई एक चीज़ क्या कि डी और एफ क्या है, मध्य बिंदु है। अगर डी मध्य बिंदु है यानी क्या होगा, ए डी बटे में डी बी, या फिर कह सकते हैं ए डी और डी बी बराबर होगा, होगा बराबर। ठीक है भाई, वही यहाँ ए एफ और एफ सी भी बराबर होगा, बिल्कुल होगा। चलो भाई ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या देख सकते हैं भाई, इसके अंदर त्रिभुज ए बी सी में, इसमें देख सकते हैं भाई क्या चीज़ भाई, इसमें देख सकते हैं डी अगर मध्य बिंदु था तो हम लिख सकते हैं क्या होगा, ए डी बराबर में होगा डी बी होगा, भाई ए डी बराबर में डी बी होगा। डन। भाई अगर ये मध्य बिंदु है तो ए डी बराबर में डी बी होगा, ठीक है। अब इसमें लिख सकते हैं क्या है ये भाई, ये तो दिया हुआ था भाई, ये दिया हुआ है ना, ठीक है भाई। इस डी बी को अगर नीचे लाता हूँ तो क्या हो जाएगा, ए डी बटे में डी बी कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक हो जाएगा, ये चीज हो जाएगा। चलो भाई ठीक है। अब नेक्स्ट की बात करें तो इसी तरह से, इसी तरह से क्या हो जाएगा, इसी तरह से हम लिख सकते हैं भाई ए डी बटे ये क्या आ गया, ए डी बटे में डी बी आ गया। वैसे हम लिख सकते हैं यहाँ पर ए एफ बटे में एफ सी, ये भी तो एक हो जाएगा भाई। इसी तरह से ये भी होगा भाई, एफ में मध्य बिंदु है तो ए एफ बटे में एफ सी, ये भी मध्य बिंदु है। अब यहाँ से हम कह सकते हैं समीकरण एक और दो के अनुसार क्या होगा भाई, क्या होगा, तो हम देख पा रहे हैं यहाँ पे भाई, यहाँ पर भुजाएं एक ही अनुपात में है, इसका मतलब बीपीटी से हम क्या कह सकते हैं भाई, बीपीटी कहता है कि अगर भुजाएं अनुपात में है तो बीच में जो रेखा आ रही है डीएफ वो तीसरी भुजा के समांतर होगी। तो हम यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से, समीकरण और एक और दो से क्या होगा, तो भाई समीकरण एक और दो से हम कह सकते हैं डीएफ समांतर हो जाएगा बीसी के, और ये रीजन आएगा बीपीटी से, भाई बीपीटी से ये समांतर हो रहा है। डन। चलो भाई ठीक है, ये समांतर हो चुका है। अब यहाँ से हम आते हैं इस छोटे त्रिभुज में और एक बड़े त्रिभुज में, दोनों को लेके चलते हैं। तो इसमें क्या होगा, तो यहाँ पर आते हैं हम तो, तो हम बात करते हैं इसमें भाई छोटे त्रिभुज का नाम क्या था, तो छोटे त्रिभुज का नाम है ए डी एफ है, और बड़े त्रिभुज का नाम है यानी त्रिभुज ए डी एफ और त्रिभुज ए बी सी में, इसमें देखा जाए तो इसमें देखो क्या चीज़ हो रहा है। तो यहाँ पर अगर ये रेखा इसके स-, इसके स-, समांतर है तो हम कह सकते हैं भाई क्या ये कोण इस कोण के बराबर होगा, होगा भाई डी एफ जगह जब बी सी के समांतर है तो भाई ये कोण तो इसके बराबर होना ही है। तो हम वही चीज़ यहाँ पर लिखेंगे कि भाई कोण ए डी और क्या नाम है इसका, ए डी एफ जो है वो ए बी सी के बराबर होगा, ए बी सी के बराबर होगा। रीज़न क्या होगा, रीज़न क्या होगा इसका, तो रीज़न की बात आपको पता ही है कि अगर दो रेखाएं समांतर होती है और बीच में एक लाइन कट होती है और इस साइड के दोनों एंगल बराबर हो रहे हैं तो क्या कहा जाता है, एक ही और के संगत कोण। तो यहां पर वही रीजन आएगा, एक ही और के संगत कोण, एक ही और के संगत कोण। ठीक है भाई डन, ये चीज हो चुका है, एक ही और के संगत कोण हो गए। ओके, इसी तरह से हम क्या इसको भी बराबर लिख सकते हैं, ये इसके बराबर हो जाएगा, हो जाएगा। तो भाई लिख सकते हैं भाई ए एफ डी ए एफ डी ये बराबर हो रहा है किसके, ए एफ डी बराबर हो रहा है ए सी बी के, ए सी बी के, और ये भी सेम रीजन पर जाएगा, सेम टू सेम रीजन हो गया। अब अगर दो कोण बराबर हो जाते हैं दो त्रिभुज के तो क्या होता है, तो दोनों त्रिभुज समरूप हो जाते हैं। तो हम लिखते हैं भाई क्या कि भाई त्रिभुज, तब त्रिभुज ए डी एफ समरूप हो गया है त्रिभुज ए बी सी के, भाई ए बी सी के समरूप हो गया ए डी एफ, ये चीज़ हो चुका है, डन। चलो भाई ठीक है, ये यहाँ पर हो गया। अब ये समरूप हो गया है, इसका मतलब क्या होगा, तो समरूप का मतलब भुजाएं एक ही अनुपात में आ जाएंगी, यानी हम कह सकते हैं भाई इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा कि ए डी बटे में डी बी जो है वो बराबर होगा डी एफ बटे में बी सी के, और वही बराबर होगा ए एफ बटे में ए सी के, यही बराबर होगा। तो हम इसको लिखते हैं ए डी बटे में ए बी, ये तो हम लिख देते हैं यहाँ पर कोण, कोण समरूपता, इसका रीजन भी तो लिखना होगा। उसके बाद मैंने लिखा है यहाँ पे ए डी बटे में ए बी बराबर में, ये क्या है, ए डी बटे में ए बी है और बराबर में डी एफ बटे में बी सी है, डी एफ बटे में बी सी है और बराबर में ए एफ बटे में ए सी है, ये चीज़ आ चुका है, ठीक है। अब हमें देखो क्या पता है, देखो ए एफ और ए सी, ए एफ को बताऊं मैं यहाँ पे कि अगर ए एफ की बात करूं या ए डी की बात करूं तो ए एफ एक्स है तो ये भी तो एक्स था, क्योंकि भाई एफ तो मध्य बिंदु था, मध्य था, तो अगर ये एक्स है तो पूरा कितना है, तो पूरा दो एक्स है, पूरा दो एक्स है। तो यानी हम इसमें कह सकते हैं क्या चीज़, इसी में हम कह सकते हैं कि डी ए, आगे मैं लिख देता हूँ, तब डी एफ बटे में बी सी जो है वो बराबर होगा ए एफ को ए एफ ही रहने दो और ए सी को हम दो ए सी लिख सकते हैं, ए एफ को दो ए सी नहीं दो ए एफ लिख सकते हैं, लिख सकते हैं नहीं लिख सकते हैं भाई। अगर ये ए एफ है तो पूरे को डबल ए एफ लिखा जा सकता है, तो भाई लिखा जा सकता है, तो हमने लिख दिया, ठीक है भाई, ये आ गया। अब क्या कुछ कट रहा है, तो हाँ ये कट रहा है भाई, इससे ये कट गया और ये हम देख पा रहे हैं एक बटे दो आ गया, यानी हम देख पा रहे हैं डी एफ बटे बी सी जो आ रहा है एक बटे दो आ रहा है, यानी कि ये बटे ये, इसका अनुपात कितना आ गया, एक बटे दो आ गया, डन। अब क्या करना है, इसके साथ भी वही करना है, मतलब इनका अनुपात जो है उसको भी निकालना पड़ेगा। अब बोलोगे सर इसके लिए फिर से दोबारा करें सारा, तो दोबारा करने की जरूरत नहीं है, सीधे लिखना है इसी तरह से और उसके बाद आगे के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो यहाँ पर क्या चीज़ है, यहाँ तक ये इतना हो चुका है, यहाँ हमने लिख दिया इसी तरह, इसी तरह लिख के, और यहाँ पर हम सीधे लिख देंगे क्या, डी ई बटे में ए सी, ये भी आ जाएगा डी ई बटे में ए सी, डी ई बटे में ए सी बराबर हो जाएगा एक बटे दो। और उसके बाद नेक्स्ट वाला क्या है भाई, एफ ई बटे में ए बी, ये भी हो जाएगा एक बटे दो, एफ ई बटे में ए बी ये भी हो जाएगा एक बटे दो। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं ये आ गया पहला, ये आ गया दूसरा और ये आ गया तीसरा। क्या मैं इसमें कह सकता हूं समीकरण एक, दो तथा तीन के अनुसार, भाई तीनों के अनुसार क्या होगा, क्या हो रहा है, समीकरण एक दो तीन, तीनों के अनुसार क्या हो रहा है, तो भाई तीनों बराबर हो जा रहे हैं, तो तीनों बराबर हो रहे हैं, तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर भाई क्या हो गया, डी एफ बटे में बी सी बराबर में आ गया डी ई बटे में ए सी और बराबर में आ गया एफ ई बटे में ए बी। ये चीज आ चुका है। भाई तीनों भुजाएँ एक ही अनुपात में आ गए, तो भाई एक ही अनुपात में आ गए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सब कुछ मजेदार आ गया है। अब इसके बाद क्या हुआ, इसके इससे आप क्या देख सकते हो भाई, तीनों भुजाएँ अगर अनुपात में है, देखो यहाँ पर क्या है कि भाई यहाँ पर ये है, इससे बड़े वाले में, मतलब ये जो छोटा त्रिभुज बीच में है और बड़ा त्रिभुज ऊपर है, दोनों की भुजाएँ एक ही अनुपात में आ रहे हैं, और जब एक ही अनुपात में दो त्रिभुज के भुजाएँ आ जाए तो दोनों त्रिभुज आपस में समरूप हो जाते हैं। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं क्या, तो यहाँ पर लिख सकते हैं भाई डी डी ई एफ जो है वो किसके समरूप हो जाएगा, त्रिभुज डी ई एफ ये समरूप हो जाएगा। तो डी ई क्या है, डी ई हमारा ए सी है, तो हमने लिखा है यहाँ पर ए सी, ठीक है। और उसके बाद ई एफ, ई एफ कितना है, ए बी है, तो इस सी को हटाया हमने इधर से, त्रिभुज सी ए बी लिखा है। देखो यहाँ पर क्या चीज़ है, बिल्कुल सारे एग्जैक्ट होने चाहिए। कैसे, देखो डी एफ बटे में बी सी लिखा है, तो डी एफ क्या है, डी एफ पहला डी है और बाद वाला एफ है, मतलब ये दोनों अनुपात ये दोनों के साथ होना चाहिए, तो क्या है, तो बिल्कुल है। उसके बाद देखेंगे डी ई, डी ई कौन सा वाला भाई, डी ई पहले दो हैं, तो इसमें सी ए ये भी पहले दो हैं, बिल्कुल सही जा रहा है, ठीक है भाई। देखो क्या होता है, पोजीशन सेम होनी चाहिए। अगर ये वाले टर्म पहला और लास्ट है तो वो भी पहला और लास्ट होना चाहिए, ओके। अगर ये ये क्या है, शुरू के दो हैं तो उधर भी शुरू का दो ही होना चाहिए, मतलब सी ए शुरू का दो ही है। ये एफ ई यहाँ पर लास्ट के दो है, तो ये ए बी भी देखो लास्ट के दो है, मतलब हम बिल्कुल सही लिख रहे हैं यहाँ पे, ये चीज़ें बिल्कुल एग्जैक्ट आ गई हैं, ठीक है। हम्म ये चीज आ चुका है, दोनों आपस में समरूप हो चुके हैं, और समरूप का रीजन क्या आ गया, तो भुजा भुजा भुजा, भाई तीनों भुजा अनुपात में तभी तो रीजन आएगा, ओके। चलो भाई ठीक है। अब दोनों त्रिभुज जब समरूप हो गए हैं तो उससे क्या होगा, तो भाई दोनों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, तो उनके भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होगा। यानी हम लिख सकते हैं क्या, हम लिख सकते हैं अब यहां पर क्षेत्रफल डी ई एफ बटे में क्षेत्रफल ए बी सी, इसका जो अनुपात होगा वो उनके भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होगा। और इनके भुजाओं का अनुपात क्या है, यही तो है, यही है। तो हम लिख सकते हैं कुछ भी इनमें से लिख देते हैं, क्या लिखें, डी एफ बटे में बी सी लिख देते हैं। तो भाई लिख दिया हमने डी एफ बटे में बी सी, तो ये आ गया डी एफ बटे में बी सी लिख दिया है, और इसका वर्ग होगा, भाई इसका वर्ग ही तो होता है, यही तो फॉर्मूला हमने पढ़ा था। चलो भाई ठीक है। अब यहाँ देखिए ये डी एफ बटे बी सी क्या है, तो ये तो एक बटे दो था, एक बटे दो था, तो हम इसको लिख सकते हैं भाई क्या, इसको लिख सकते हैं ये भी आ रहा है एक बटे दो और इसका वर्ग, और ये आ जाएगा एक बटे चार, यानी इन दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात कितना आ रहा है, एक बटे चार आ चुका है। ओके, तो देखो ये क्वेश्चन वैसे अगर किया जाए, बस ऐसे ही बस देख देख के बता दिया जाए तो बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा, यानी कि एक नंबर दो नंबर में जैसे होता है ना एमसीक्यू में आए तब तो हम थोड़ा सा फास्टली करते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें रिप्रेजेंट करनी है, दिखानी है, इसलिए क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा हो गया है। इसमें हर चीज़ें हमने बिल्कुल एग्जैक्ट मेंशन की है, यानी अगर ये क्वेश्चन देखो कुछ बोर्ड में ये क्वेश्चन आएगा चार नंबर का, जिसमें मैक्सिमम मार्क्स चार नंबर के आते हैं, कुछ में छः नंबर के क्वेश्चन में भी आ सकता है, तो फिर आपको पूरा इलेबोरेट करके पूरा एक्सपेंड करके ऐसे ही करना पड़ेगा, ठीक है, एक एक स्टेप बिल्कुल सारे फॉलो करने पड़ेंगे। तो ये हमने किया है और साथ में ये है, और उसके बाद ये चीज़ें, इन तीनों का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इसको इरेज कर देता हूँ, और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, और इसको भी मैं इरेज कर देता हूँ, और उसके बाद ये भी स्क्रीनशॉट ले लो। फिर आते हैं नेक्स्ट पे। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें लिखा है सिद्ध कीजिए कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी संगत माध्यिकाओं के अनुपात का वर्ग भी होता है, मतलब वर्ग होता है। यानी कहा जाए तो एक त्रिभुज मैंने यहां बनाया और एक त्रिभुज मैंने यहां बना दिया, ये आ गया हमारे पास ए बी सी और ये आ गया पी, ये क्यू और ये आर, ये चीज आ चुका है। डन, चलो भाई ठीक है। अब इस ए बी सी की बात करूं मैं तो ए बी सी में क्या चीज हो रहा है, तो इसमें इसने कहा है कि दोनों त्रिभुज समरूप हैं, ये तो दे रखा है इसने, तो भाई जो दिया है वो लिख देते हैं। क्या दे रखा है भाई, त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, भाई ये तो दे रखा है। सिद्ध कीजिए कि दो समरूप त्रिभुजों का क्षेत्रफल, तो भाई दो समरूप त्रिभुज ये दिया हुआ है, क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी माध्यिकाओं के अनुपात के वर्गों के बराबर होता है, यानी इसकी माध्यिका भी खींचनी है, तो हमने यहाँ पर लिखा क्या, एक ये माध्यिका खींच दी जो कि डी आ गया, और ये कर दिया जो कि एस आ गया, ठीक है, ये दो माध्यिकाएं हो गई। इसमें हम लिखेंगे त्रिभुज दोनों समरूप है तथा क्रमशः है, मतलब इन्हीं के दोनों अकॉर्डिंग ही क्रमशः माध्यिका एडी तथा पीएस है, ठीक है भाई, क्रमशः एडी और पीएस क्या है, इसकी माध्यिका है। डन, चलो भाई ठीक है। उसके बाद आते हैं क्या सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, ये चीज आ गया। ठीक है, सिद्ध करना में आते हैं तो सिद्ध करने में क्या चीज होगा, तो इसमें हमें सिद्ध करना है कि इनके त्रिभुज के कौन कौन से त्रिभुज हैं, तो ए बी सी, इनका जो क्षेत्रफल है पी क्यू आर, ये इनके माध्यिका यानी ए डी बटे में पी एस के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है, ये सिद्ध करना है हमें। ओके, देखो दोनों समरूप हैं तो दोनों की भुजाएँ तो वर्ग में होगी, लेकिन क्या माध्यिका भी वर्ग में होगी, इसको सिद्ध करना है हमें। तो भाई देख लेते हैं भाई क्यों नहीं होगी, क्या होगा। सिद्ध पे आते हैं, ठीक है, इसमें हमें पता है भाई त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, ये तो दिया है, ठीक है भाई। इसी के अनुसार हम कह सकते हैं इनकी भुजाएँ भी अनुपात में होगी, तो वही लिख देते हैं। तो क्या होगा भाई, इसमें है ए बी बटे में पी क्यू बराबर में होगा बी सी बटे में क्यू आर, ये चीज होगा, ठीक है, ये चीज हो गया। चलो भाई अब देखो ये अगर माध्यिका है मतलब डी इसका मध्य बिंदु होगा भाई, ए डी अगर माध्यिका है तो डी मध्य बिंदु होगा, पी एस अगर माध्यिका है तो एस मध्य बिंदु होगा, यानी हम कह सकते हैं क्या, तो हम बी सी, ये जो पूरा बड़ा बी सी है इसको मैं लिख सकता हूँ टू बी डी, दो बी डी लिख सकता हूँ। अब बताइए लिख सकते हैं, लिख सकते हैं भाई, इसी का तो डबल है, ये आधा आधा ही तो हुआ है, तो भाई पूरे को दो बी डी लिखा जा सकता है। वैसे यहाँ पर हम लिख सकते हैं क्यू आर को दो क्यू एस लिखा जा सकता है, दो क्यू एस लिखा जा सकता है। ओके, तो हम इस चीज़ को यहाँ पर रखते हैं कि कैसे सॉल्व होगा ये। तो यहाँ पर देखो इसी के अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं इसके बराबर क्या हो जाएगा, दो बी डी बराबर में, या नेक्स्ट स्टेप में करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट, ए बी बटे में पी क्यू बराबर में बी सी की जगह हो जाएगा दो बी डी बटे में दो क्यू एस, ये आ गया। चलो भाई ठीक है, यहाँ पर हमारे पास आ चुका है ए बी बटे पी क्यू बराबर में बी डी बटे क्यू एस, और यहाँ हम देख पा रहे हैं दो से दो कट गया है, तो अब क्या आ गया, ए बी बटे पी क्यू बराबर में बी डी बटे में क्यू एस आ चुका है। डन, चलो भाई ठीक है, इसके बाद चलते हैं आगे, इसकी जरूरत नहीं थी, इसको हमने यूज़ कर लिया है, बात खत्म। अब यहाँ पर देखिए क्या चीज़ है, इन दोनों त्रिभुज में एक ये छोटा त्रिभुज एक ये छोटा त्रिभुज, इन दोनों में देखते हैं क्या है। तो इन दोनों में हम देख पा रहे हैं कि एक भुजा एक भुजा के अनुपात में है, बिल्कुल है। दूसरा बी डी बटे में क्यू एस बराबर है, तो ये भी अनुपात में आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। अगर इन दोनों के बीच का कोण यानी बी कोण क्यू के बराबर आ जाए तो भाई मजा आ जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई उससे समरूप हो जाएगा। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि कोण बी जो है वो कोण क्यू के बराबर है, और वो क्यों है, क्योंकि त्रिभुज बड़ा वाला जो था ना, जो बड़ा वाला त्रिभुज यहाँ पर था, ये समरूप था। समरूप त्रिभुज है तो भाई उसके संगत कोण तो बराबर होंगे। तो हम लिखेंगे क्या चीज भाई, रीजन में लिख देंगे त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, इसीलिए, ठीक है, इसलिए कोण बराबर है। डन, चलो भाई ठीक है। अब यहाँ पर ये तीन चीजें बराबर हो गई है, यानी मैं सॉरी तीन नहीं दो चीजें ही है, पहला ये हो गया, दूसरा ये, दो समीकरण से हम लिख सकते हैं क्या, समीकरण एक तथा दो से, भाई समीकरण एक और दो से क्या हो सकता है, तो दो से हम कह सकते हैं त्रिभुज ए बी डी समरूप हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू एस के। वो भी कैसे हो रहा है, तो भुजा, दो भुजाएं क्या है इसके समरूप है, सॉरी समान अनुपात में है। भाई दो भुजाएं समान अनुपात में है और उसके बीच का कोण भी बराबर है, भाई ये चीजें बराबर होगी तो हो गया ना, फिर कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। भाई साइड एंगल साइड कह सकते हैं, भुजा कोण भुजा हो गया समरूप। चलो भाई ठीक है। अब बोलोगे सर ये थोड़ी निकालना था, अभी भाई कहानी बाकी है, लगे रहो। चलो भाई ठीक है, देखते हैं क्या चीज़ है। तो यहाँ की बात करें तो इसके अंदर क्या होगा, अगर ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं तो उनके भुजाएं एक ही अनुपात में होंगे होंगे तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं भाई क्या, तो इसमें लिख सकते हैं भाई इसमें बी डी बटे में क्यू एस। अब यहाँ लिखेंगे तब बी डी बटे में क्यू एस ये किसके बराबर होगा, तो बी डी बटे में क्यू एस जो है वो बराबर हो जाएगा हमारा ए डी बटे में पी एस के बराबर हो जाएगा। तो हम ये भी लिख सकते हैं भाई ए डी बटे में पी एस लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसको हमने ले लिया समीकरण तीन। अब यहाँ पर एक चीज़ देख लीजिए, ठीक है, क्या चीज़, अगर ये तो त्रिभुज समरूप थे यानी बड़ा वाला त्रिभुज बड़े के समरूप था तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात भी उनके भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होगा। तो भाई वही निकालना है ना हमें, इन दोनों के क्षेत्रफल का अनुपात। तो भाई हम क्या करते हैं, दोनों का क्षेत्रफल का अनुपात लिखते हैं। तो कैसे होगा, तो यहाँ पर लिखा मैंने भाई क्षेत्रफल ए बी सी, इसका अनुपात किया हमने क्षेत्रफल पी क्यू आर के, भाई इन दोनों के अनुपात क्या, तो भाई इनका भुजा का भुजा का अनुपात का वर्ग भी तो होगा, यानी इसकी भुजा के अनुपात क्या है, तो ए बी बटे में पी क्यू है, है तो लिख सकते हैं भाई ए बी बटे में पी क्यू है। चलो भाई ठीक है, इसका वर्ग आ गया। अब एक चीज देख लीजिए, यहाँ पर ए बी बटे पी क्यू है, बी डी बटे क्यू एस के बराबर है, चलो भाई ठीक है। और बी डी बटे क्यू एस किसके बराबर है, ए डी बटे पी एस के बराबर है, है तो ठीक है भाई। अब यहाँ पर इसको मैंने समीकरण चार लिखा और सीधे लिख दिया समीकरण एक, तीन और चार के अनुसार, ठीक है भाई। समीकरण एक, तीन और चार के अनुसार क्या होगा, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि भाई एक में है ए बी बटे पी क्यू बराबर बी डी बटे क्यू एस, यानी इसको हम लिख सकते हैं बी डी बटे क्यू एस और उसको लिख सकते हैं ए डी बटे पी एस, यानी हम सीधे डायरेक्ट लिख देंगे क्या कि भाई क्षेत्रफल जो है ए बी सी और अनुपात में आता है क्षेत्रफल पी क्यू आर, इन दोनों का अनुपात जो होगा वो इनके बराबर होगा, यानी कि ए डी बटे पी एस के बराबर होगा। भाई यही तो आया, क्या हमें यही सिद्ध करना था? तो भाई बिल्कुल यही सिद्ध करना था। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन सॉल्व होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका भी ले सकते हैं, इसको नोट कर सकते हैं। फिर हम आएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो भाई ठीक है। हम्म। ओके तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो इसमें लिखा है सिद्ध कीजिए कि एक वर्ग की किसी भुजा पर बना बनाए गए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल उसी वर्ग के एक विकर्ण पर बनाए गए समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का आधा होता है। यानी ये कहना क्या चाहता है? ये कहना ये चाहता है कि भाई एक तो मैंने बनाया वर्ग, ठीक है, एक वर्ग मैंने बना दिया, ठीक है भाई, थोड़ा सा साइड बड़ी हो गई, अरे ये आ गया वर्ग, डन। वर्ग का मतलब इनकी तीनों भुजाएं बराबर हैं। ओके चलो भाई ठीक है। अब यहां पर मैं कहूं इसकी एक भुजा पर एक त्रिभुज बनाया मैंने, तो यहां पर एक त्रिभुज बनाया, यानी कि अगर इसकी भुजा मान लो ए थी तो ये भी ए है और ये भी ए है, ठीक है, चलो भाई ठीक है। उसके बाद मैं कहूं इसका एक विकर्ण, ये विकर्ण है, इस विकर्ण पे अगर मैं त्रिभुज बनाता हूं तो विकर्ण के त्रिभुज कैसा होगा? तो देखो ये ए है तो ये भी ए होगा, होगा, ठीक है, और ये नब्बे डिग्री का है, पाइथागोरस से करोगे तो ये क्या आ जाएगा, रूट टू ए आ जाएगा। भाई इसको निकालेंगे, प्रॉपर निकालेंगे तो ये आ गया, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं कहूँ इसकी एक त्रिभुज बनाना है इस तरीके से, जिसमें कि ये रूट टू ए है तो ये भी रूट टू ए होगा और ये भी रूट टू ए होगा। अब इसमें कहा गया है कि भाई इस त्रिभुज का क्षेत्रफल और इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, अरे मिट गया, हाँ, इस छोटे त्रिभुज का क्षेत्रफल और बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल ये क्या है, तो इसका ये डबल है, या फिर कहा जाए तो त्रिभुज का क्षेत्रफल का आधा है, मतलब कि बड़े वाला त्रिभुज जो है वो छोटे वाले का डबल है या छोटे वाला बड़े वाले का आधा है, भाई कुछ भी कह सकते हो, उल्टा उल्टा कुछ भी कह सकते हो। चलो भाई ठीक है, इसको करते हैं सॉल्व। पहले तो इसका नाम दे देते हैं, नाम क्या आ रहा है इसमें, तो इसमें ए बी सी डी है और यहाँ पर पी है और ये क्यू है। चलो भाई ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले आते हैं दिया है, तो दिया है में क्या है, ए बी सी डी एक वर्ग है, चलो भाई ठीक है। उसके बाद तथा ए बी क्यू समबाहु त्रिभुज है, ए बी क्यू तथा ए पी सी जो त्रिभुज है ये समबाहु है, ये समबाहु त्रिभुज है, ठीक है, समबाहु त्रिभुज है, इतनी बात हो गई है, डन। चलो भाई ठीक है। उसके बाद आते हैं इसमें क्या सिद्ध करना है, सिद्ध करने में क्या हो जाएगा, तो सिद्ध करने में हम कह सकते हैं भाई इसने क्या रखा है कि जो क्षेत्रफल है बड़े त्रिभुज का यानी ए पी सी का जो है वो क्या है, डबल है किसका, त्रिभुज का क्षेत्रफल, छोटे वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल के, यानी ए क्यू बी के, ठीक है, या ए बी क्यू कह लो या ए क्यू बी कह लो। यानी इसने कहा है जो बड़े त्रिभुज का क्षेत्रफल है वो छोटे वाले त्रिभुज का डबल है। डन, चलो भाई ठीक है, देखते हैं कैसे होगा। तो आते हैं इसके अंदर सिद्ध में, तो सिद्ध में हम कह सकते हैं क्या कि त्रिभुज ए बी क्यू जो है वो समरूप होगा त्रिभुज ए पी सी के। अब बोलोगे सर डायरेक्ट समरूप, कुछ किया नहीं, कुछ बराबर किया नहीं, डायरेक्ट समरूप। तो भाई क्या है, दोनों त्रिभुज क्या है, समबाहु त्रिभुज, और समबाहु सारे त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप होते हैं, याद रखना, ठीक है। तो यहां पर हम कहेंगे दोनों समबाहु त्रिभुज हैं, ठीक है, दोनों के दोनों समबाहु त्रिभुज हैं, इसीलिए हमने उसको समरूप कर दिया। डन, चलो भाई ठीक है, ये हो गया। अब यहां से मैं कह सकता हूं माना वर्ग की भुजा ए है, ठीक है, ए मैंने मान लिया, तो उस अकॉर्डिंग क्या होगा भाई, त्रिभुज की भुजा जो छोटा त्रिभुज है उसकी भुजा भी ए होगी, और बड़े त्रिभुज की भुजा क्या होगी, यानी ए सी कितना होगा, तो ए सी की बात करें तो यहां पर कह सकते हैं तब ए सी जो आएगा वो आएगा इन दोनों के वर्गों के योग के बराबर होगा, यानी हम कह सकते हैं रूट में लगा दूं और ए का वर्ग प्लस में ए का वर्ग होगा, यानी इसको लिख सकते हैं रूट टू ए लिखा जा सकता है, ठीक है। यानी ए सी यहाँ पर क्या हो गया, रूट टू ए हो गया है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो ए है वर्ग की भुजा, मैं इसका भी नाम कुछ लिख ही देता हूँ, क्या चीज हो जाएगा, ए बी, ये हो गया ए, ठीक है, ए बी जो आ गया ए आ गया, यानी यहाँ पर ये चीज़ ए लिख दी है और ये रूट टू ए लिख दिया है, ये दोनों चीज़ हमने लिख दिया है, ठीक है। चलो भाई, अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इसमें ये चीज़ कहा गया है भी दोनों त्रिभुज जो समरूप हैं, तो दोनों समरूप हैं तो क्या होगा भाई, दोनों के क्षेत्रफलों का अनुपात जो होगा वो उनके भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होगा। यानी हम लिख सकते हैं क्या कि भाई त्रिभुज, नाम क्या था इनके, A B Q, A B Q, और नीचे क्या है A P C, A P C, इनका जो क्षेत्रफल है, इनका जो क्षेत्रफल है वो क्या है, इनकी भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होगा। तो भुजाएं क्या हो रही है, ए बी और ए सी हो रहा है, तो ये भी लिख सकते हैं हम। तो हमने लिख दिया भाई ए बी और ए सी लिख दिया, ठीक है, इसके वर्ग के बराबर होगा। डन। देखो क्या है, हम इसमें उल्टे पुल्टे साइड लिख सकते हैं, क्योंकि क्योंकि भाई क्या है, सारी साइडें तो बराबर ही है, तो हम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे कहोगे सर ए बी बटे ए पी लिखना चाहिए था, ए सी को लिख दिया, तो हम लिख सकते हैं क्योंकि सारी भुजाएं बराबर हैं। ओके, अब यहाँ पर क्या है, ए बी की बात करें तो ए बी कितना है, तो ए बी को हमने ए माना था, इसको माना था रूट टू ए माना था, और इसका वर्ग है।
ठीक है, ए से ए कट गया और वर्ग को जब खोले अंदर से खोलेंगे तो रूट टू का वर्ग क्या होता है, तो दो ही होता है, यानी हम कह सकते हैं एक बटे दो आ गया। यानी हम कह सकते हैं त्रिभुज ए बी क्यू और ए पी सी, यानी कि छोटा त्रिभुज और बड़ा त्रिभुज का अनुपात कितना है, तो एक बटे दो का अनुपात है। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या करते हैं भाई, क्षेत्रफल जो था ए बी क्यू बटे में क्षेत्रफल था ए पी सी, इस दो को अगर मैं इधर गुना करूं तो दो हो जाएगा और गुने में आ जाएगा क्षेत्रफल ए बी क्यू बराबर में ये इधर जाके गुना होगा तो क्षेत्रफल आ जाएगा हमारे पास ए पी सी। क्या यही निकालना था हमें, क्या यही निकालना था? तो भाई ए पी सी का क्षेत्रफल दो गुना है ए बी क्यू के, तो वही चीज़ है यहाँ पर, वही चीज़ निकल चुकी है, तो भाई सिद्ध हो चुका है। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर इति सिद्धम, इति सिद्धम सिद्ध हो चुका है। तो ठीक है, तो भाई इसको आप नोट कर सकते हो और इसको भी नोट कर सकते हो, कहाँ गया, हाँ भाई इसको भी नोट कर सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो भाई, हम्म चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके तो आते हैं नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट लिखा है सही उत्तर चुनिए और अपने उत्तर का औचित्य दीजिए, मतलब हमें इसमें चार ऑप्शन में से करेक्ट ऑप्शन चुनना है और साथ में उसको एक्सप्लेन भी करना, औचित्य देना है। चलो भाई देख लेते हैं क्या है। तो यहाँ हम देख सकते हैं भाई A B C B D E दो समबाहु त्रिभुज है। बड़ा अच्छी बात कह दी, समबाहु त्रिभुज मतलब दोनों आपस में वैसे ही समरूप हो गए, समरूप करने की जरूरत ही नहीं, ठीक है ना। अगर दो समबाहु त्रिभुज दिख जाए तो भाई दोनों आपस में समरूप होंगे, क्यों? क्योंकि दोनों के सभी कोण साठ के होते हैं, तो सारे कोण बड़ा बराबर हो गए भाई, कोई दिक्कत ही नहीं। चलो भाई ठीक है। उसके बाद इसने कहा है डी जो है वो भुजा बीसी का मध्य बिंदु है। चलो भाई अच्छी बात है, ये भी अच्छी बात होगी। तो यहाँ मैंने किया एक त्रिभुज बनाया और ये लिखा ए, ये लिखा बी, ये लिखा सी और ये लिखा डी, और डी यहाँ पर मध्य बिंदु है। डन, चलो भाई ठीक है। अब इसने कहा है त्रिभुज ए बी सी और बी डी का क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करना है। ई कहाँ लिखूं, ई भाई यहाँ जहाँ भी रखें भाई, ई रखने पर बी डी ई जो आएगा वो हमारा समबाहु त्रिभुज आना चाहिए। तो हमें कहा है बी डी ई, मैं क्या करता हूँ ई ऊपर रख सकते हैं नीचे रख सकते हैं, भाई नीचे रख लेते हैं, ऊपर ये भीड़ मचाएगा बस। तो भाई मैंने इसको मिला दिया ऐसे, ये ई आ गया, डन, बी डी ई आ चुका है। ओके चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसके अंदर क्वेश्चन में कह रखा था जबकि दोनों समबा, समबाहु हैं तो हम लिख सकते हैं त्रिभुज ए बी सी जो है वो समरूप हो जाएगा किसके, त्रिभुज ई बी डी के। वो भी कैसे समरूप हो जाएगा, तो इसमें हम क्या लिख सकते हैं, तो इसमें लिख सकते हैं भाई दोनों त्रिभुज त्रिभुज समबाहु हैं, भाई दोनों त्रिभुज समबाहु हैं इसीलिए दोनों समरूप हो गए। डन, चलो भाई ठीक है। अगर ये समबाहु हैं तो इनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, तो क्षेत्रफल ए बी सी और इसका अनुपात क्षेत्रफल ई बी डी, भाई दोनों क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, तो दोनों क्षेत्रफलों का अनुपात होगा इनके भुजाओं के अनुपात का वर्ग होगा। यानी हम कह सकते हैं भाई बी सी बटे में बी डी, भाई एक कोई सी भुजा ले लेते हैं ना, सब भुजा तो बराबर ही, कोई सी एक ले लेते हैं, तो भाई बी सी बटे में बी डी लिख सकते हैं, बी सी लिखेंगे ना, हाँ ठीक है, बी सी बटे में बी डी लिख सकते हैं। चलो भाई ठीक है। अब एक चीज देखिए, आपको पता है डी मध्य बिंदु है, यानी बी डी जो है मतलब बी सी जो है वो बी डी का डबल है, यही चीज है, यानी पूरे बी सी को हम दो बी डी लिख सकते हैं, तो भाई लिख सकते हैं बिल्कुल, तो लिख देंगे भाई इसका वर्ग होता है, वर्ग नहीं छोड़ना, दो बी डी आएगा बटे में बी डी आ गया, ठीक है, इसका वर्ग आ गया, इसको बी डी से बी डी कैंसिल कर दिया, ये चीज़ हो गया। अब यहाँ पर दो का वर्ग चार होता है, तो हम कह सकते हैं कितना आ गया, चार बटे एक आ गया, यानी इसका अनुपात आता है चार अनुपात एक, और ये ऑप्शन ये वाला करेक्ट होता है। ठीक है, कौन सा भाई, तीसरा ऑप्शन करेक्ट होता है और ये आंसर सही है, तो आप इसको नोट कर सकते हो। इसका औचित्य भी है कि आप पूरा एक्सप्लेन कर दिया हमने यहाँ पे। ओके, चलो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दो समरूप त्रिभुजों की भुजाओं का अनुपात चार अनुपात नौ है, तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात निकालना है, तो बड़ा सिंपल हो गया भाई। क्या करना है हमें, क्षेत्रफल पहले त्रिभुज का और क्षेत्रफल दूसरे त्रिभुज का, ये क्या होगा, उनकी भुजाओं के अनुपात, भुजाएँ मतलब क्या थी, चार बटे में नौ था, इनके वर्ग के बराबर होगा, भाई यही होगा। ठीक है, चार बटे नौ ही है ना, हाँ, तो ये वर्ग के बराबर होगा, तो इसको क्या लिख सकते हैं, चार का वर्ग कितना होगा, सोलह और नौ का इक्यासी, यानी हम कह सकते हैं सोलह और इक्यासी कौन सा ऑप्शन है। देखो यहाँ पर बच्चे थोड़ा कंफ्यूज होते हैं कि यहाँ पर भाई इक्यासी सोलह लिखेंगे, सोलह इक्यासी लिखें, कई बार वो इक्यासी सोलह मार के आते हैं, भाई सोलह इक्यासी दिख गया ना, बस यही दोनों है ना, लिख दिया हमने, तो नहीं, जो ऊपर है वो पहले आएगा, जो नीचे वो बाद में आएगा, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होते हैं, इसको भी आप नोट कर सकते हो। और इसी के साथ ये वाली प्रश्नावली जो है हमारी, ये वाली प्रश्नावली समाप्त होती है। तो हमने यहाँ पर देख लिया भाई कि दो त्रिभुज अगर समरूप होते हैं और समरूप होने की वजह से क्या होता है, तो उनकी, उनका क्षेत्रफलों का जो अनुपात होता है वो उनके भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। इस बात पर ही पूरी पूरी प्रश्नावली हमने ख़त्म करी है और इस चीज़ को हमने इससे पिछले वाले लेक्चर में हमने इसको सिद्ध भी किया था, इसके परिमेय को सिद्ध किया था, तो उसको भी देख लीजिए और इसको भी देख लिया आपने, तो बहुत बढ़िया वाली बात है, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ये कहते हैं ना मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो अगर आपने ये कर लिया तो भाई आपके चार नंबर तो पक्के हो जाने हैं। ठीक है, चलो भाई ओके, तो इसके बाद मैं आप लोगों को मैग्नेट ब्रेन के बारे में बताना चाहता हूं। तो मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और इसमें आप लोगों को बताना चाहता हूँ, यहाँ पर आप लोगों की सुविधाओं के लिए मैग्नेट ब्रेन ने लॉन्च किया है मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट, जो कि है W W W dot magnet brains.
डॉट कॉम। और भाई इस वेबसाइट में क्या खास बात है, तो यहाँ पे खास बात यह है कि आपको मिलने वाला है सारे वीडियो लेक्चर्स बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज फॉर्म में, यानी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। यहाँ पर देखो हर एक सेक्शन अलग अलग तरह से रखा हुआ है, जैसे कि इंग्लिश मीडियम अलग है, hindi medium अलग है, spoken English, N T S C, olympiad, इस तरह से सेक्शन अलग अलग है। जिस भी सेक्शन में आप लाइक करते हो आप उस सेक्शन पर यहाँ पर click करोगे। जैसे कि आप लोग hindi medium में तो आप hindi medium पर click करोगे, दसवीं कक्षा में दसवीं कक्षा को click करोगे। click करते ही आप देखोगे यहाँ पर जितने भी टीचर्स जो दसवीं कक्षा को पढ़ाते हैं वो आपके सामने विजुअल हो जाएंगे। आपको अगर इनमें से किसी भी टीचर के किसी भी लेक्चर में, में कोई प्रॉब्लम होती है, भाई मान लो कि आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आया है, कोई एक टॉपिक समझ में नहीं आया, आप चाहते हो कि भाई वो टॉपिक समझ में आ जाए, वो टॉपिक की वीडियो मिल जाए, तो आप यहाँ पर बिल्कुल आइए। जैसे कि मान लो आपको मैथमेटिक्स में कोई प्रॉब्लम है तो मेरे सामने यहाँ वॉच now पे click करोगे, click करते के साथ ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा और यहाँ आप देख पाओगे कि भाई हमने क्या क्या टॉपिक करवा रखे हैं। तो यहाँ पे पाठ्यक्रम का परिचय, वास्तविक संख्या और बहुत सी चीज़ें हैं जो यहाँ पर आपको मिलने वाली है। ठीक है, जैसे कि आपको मिल, आप चाहते हो कि भाई एग्जाम टाइम में कोई कॉन्सेप्ट वीडियो मिल जाए, कोई कहते हैं वन शॉट वीडियो मिल जाए, तो भाई मज़ा ही आ जाए। तो हर चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल अवेलेबल है और यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें किसी भी कॉन्सेप्ट पे, किसी भी टॉपिक पे आप click करोगे और click करते के साथ उसके अंदर उसकी कॉन्सेप्ट वीडियोज़, उनके वन शॉट वीडियोज़ और बहुत सारी चीज़ें विजुअल हो जाएगी। उस पर आप click करोगे, click करते ही इस तरह से वीडियो प्ले हो जाएगी। ठीक है, तो आप इसका फ़ायदा भी उठा सकते हो। ओके, चलो भाई, और बाकी आपको मैं बताना चाहता हूं कि मैग्नेट ब्रेन ने hindi medium में भी कोर्सेज को लॉन्च कर दिया है, जो कि छठी से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स इस चैनल पर यहाँ पर मौजूद है। ओके, जिसका आप फ़ायदा भी उठा रहे हो। तो इस चीज़ों को आप अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव में और आपके जान पहचान में कोई भी है उनको ये चीज़ें सजेस्ट कर सकते हो, जिससे उनका भी फ़ायदा हो। भाई आपका फ़ायदा हो रहा है, उनका फ़ायदा हो तो बहुत अच्छी बात होगी। चलो भाई, इसी के साथ आप लोगों को कहना चाहता हूँ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते ही रहिए। Okay bye, thank you.